नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, यदि आप शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ पर आप सभी के लिए बहुत ही अच्छी खबर है। देखिए दोस्तों, नवोदय विद्यालय समिति के माध्यम से नई शिक्षक भर्ती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, जिसमें टीचिंग और नॉन टीचिंग दोनों पद हैं। तो आज के इस वीडियो में इस वैकेंसी के बारे में डिटेल में बात करेंगे, जैसे कि इस वैकेंसी के लिए कौन-कौन लोग एलिजिबल हैं, आयु सीमा क्या है, वेतन कितना दिया जाएगा, इन सभी के बारे में एक एक करके बात करेंगे। आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा ध्यान से और लास्ट तक देखिए। आप लोग देख सकते हैं नोटिफिकेशन जारी किया गया है, इसमें बताया गया है किस किस पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। इसमें दोस्तों टीचिंग और नॉन टीचिंग दोनों के पद शामिल हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अब एक एक करके डिटेल में वैकेंसी के बारे में बात करते हैं। पहला है दोस्तों post graduate teacher computer science, PGT computer science की वैकेंसी है, 306 पोस्ट है, सैंतालीस हज़ार छः सौ से एक लाख इक्यावन हज़ार सौ रुपये तक वेतन दिया जाएगा। 40 वर्ष से अधिक एज नहीं होनी चाहिए। इसेंशियल क्वालिफिकेशन बताया गया है एमएससी कंप्यूटर साइंस या IT से होना चाहिए अथवा एमई अथवा एमटेक कंप्यूटर साइंस से होना चाहिए। बीएड की डिग्री साथ में होना अनिवार्य है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है दोस्तों post graduate teacher physical education, इसके लिए 91 पोस्ट है। इसमें भी वेतन सैंतालीस हज़ार छः सौ से एक लाख इक्यावन हज़ार सौ रुपये तक दिया जाएगा। अधिकतम 40 वर्ष एज होनी चाहिए। इसेंशियल क्वालिफिकेशन यहाँ पर बताया गया है मास्टर ऑफ फिजिकल एजुकेशन की डिग्री होना अनिवार्य है। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक एक करके सभी वैकेंसी के बारे में डिटेल में बात करेंगे। आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा ध्यान से और लास्ट तक देखिए। नेक्स्ट है post graduate teacher modern Indian language, इसके लिए 46 पोस्ट है। वेतन सैंतालीस हज़ार छः सौ से एक लाख इक्यावन हज़ार सौ रुपये तक दिया जाएगा। 40 वर्ष से अधिक एज नहीं होनी चाहिए। इसेंशियल क्वालिफिकेशन बताया गया है master degree from a recognised university. यहाँ पर बताया गया है कि मास्टर डिग्री होनी चाहिए 50% अंकों के साथ में, ठीक है, मॉडर्न इंडियन लैंग्वेज। साथ में दोस्तों बीएड की डिग्री होना अनिवार्य है। आगे बढ़ते हैं, सभी वैकेंसीज के बारे में बात करेंगे। नेक्स्ट है trained graduate teacher TGT computer science के लिए है, इसमें छः सौ उनचास पोस्ट है। वेतन चौवालीस हज़ार नौ सौ से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये तक दिया जाएगा। 35 वर्ष से अधिक एज नहीं होनी चाहिए टीजीटी कंप्यूटर साइंस के लिए। इसेंशियल क्वालिफिकेशन बताया गया है bachelor degree in computer application from a recognised university, computer application में बैचलर डिग्री होना अनिवार्य है। साथ में दोस्तों यहाँ पर बताया गया है CTET पास होना अनिवार्य है, इसके साथ में बीएड की डिग्री होनी चाहिए। ये टीजीटी के लिए है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है दोस्तों टीजीटी आर्ट, इसके लिए छः सौ उनचास पोस्ट है। वेतन चौवालीस हज़ार नौ सौ से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये तक दिया जाएगा। पैंतीस वर्ष से अधिक एज नहीं होनी चाहिए। इसेंशियल क्वालिफिकेशन है फाइन आर्ट्स में डिग्री होनी चाहिए अथवा BEd degree in fine arts, fine arts में बीएड की डिग्री है तो भी आप इसके लिए एलिजिबल हैं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है trained graduate teacher physical education, इसके लिए दोस्तों बारह सौ चौवालीस पोस्ट है। वेतन चौवालीस हज़ार नौ सौ से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये तक दिया जाएगा। पैंतीस वर्ष से अधिक एज नहीं होनी चाहिए। इसेंशियल क्वालिफिकेशन यहाँ पर बताया गया है bachelor of physical education degree, bachelor of physical education की डिग्री होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट है trained graduate teacher music, TGT music की वैकेंसी है, छः सौ उनचास पोस्ट है। वेतन चौवालीस हज़ार नौ सौ से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये तक दिया जाएगा। पैंतीस वर्ष से अधिक एज इसमें भी नहीं होनी चाहिए। इसेंशियल क्वालिफिकेशन बताया गया है a bachelor degree in music, music में बैचलर डिग्री होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, सभी वैकेंसीज के बारे में डिटेल में बात करेंगे। स्टाफ नर्स के लिए यहाँ पर वैकेंसी है, ये फीमेल के लिए है, छः सौ उनचास पोस्ट है इसके लिए। इसके लिए वेतन दोस्तों चौवालीस हज़ार नौ सौ से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये तक दिया जाएगा। पैंतीस वर्ष से अधिक एज नहीं होनी चाहिए। और इसेंशियल क्वालिफिकेशन इसमें बताया गया है बीएससी इन नर्सिंग, नर्सिंग में बीएससी होना अनिवार्य है अथवा करके और भी योग्यता यहाँ पर दी गई है, आप लोग देख सकते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों ऑफिस सुपरिटेंडेंट, इसके लिए पाँच सौ चौरानवे पोस्ट है। वेतन पैंतीस हज़ार चार सौ से एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये तक दिया जाएगा। यहाँ पर दोस्तों बताया गया है पचास प्रतिशत तक इसमें प्रमोशन से भरा जाएगा और पचास प्रतिशत कॉम्पिटिटिव एग्जाम के माध्यम से भरा जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है कैटरिंग सुपरवाइजर, इसके लिए छः सौ सैंतीस पोस्ट है। ग्रुप सी के अंतर्गत ये वैकेंसी है। वेतन पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार सौ रुपये तक दिया जाएगा। पैंतीस वर्ष से अधिक एज नहीं होनी चाहिए। Bachelor degree in hotel management from an institution recognised by ministry of tourism, government of India या स्टेट गवर्नमेंट। तो यहाँ पर बताया गया है होटल मैनेजमेंट में बैचलर डिग्री होना चाहिए।
आगे बढ़ते हैं दोस्तों, सभी वैकेंसीज के बारे में ध्यान से देखते हुए चलिए। इलेक्ट्रीशियन कम प्लम्बर के बारे में यहाँ पर बताया गया है, पाँच सौ अट्ठानवे पोस्ट है, वेतन उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये तक दिया जाएगा। अट्ठारह से चालीस वर्ष के बीच में एज होनी चाहिए। यहाँ पर इसेंशियल क्वालिफिकेशन बताया गया है, टेंथ क्लास पास होना अनिवार्य है, साथ में आईटीआई का सर्टिफिकेट भी मांगा गया है, दो साल का एक्सपीरियंस भी मांगा गया है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला है मेस हेल्पर, इसके लिए बारह सौ सत्तानवे पोस्ट है, वेतन अठारह हज़ार से छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये तक दिया जाएगा। तेईस से पैंतीस के बीच में एज होनी चाहिए। इसेंशियल क्वालिफिकेशन बताया गया है, क्लास टेंथ यहाँ पर पास होना अनिवार्य है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, सभी वैकेंसीज के बारे में ध्यान से देखते हुए चलिए। असिस्टेंट कमिश्नर की वैकेंसी है, इसके लिए केवल अड़तीस पोस्ट है। यहाँ पर दोस्तों अठहत्तर हज़ार आठ सौ से दो लाख नौ हज़ार दो सौ रुपये तक वेतन दिया जाएगा। पैंतालीस वर्ष से अधिक एज नहीं होनी चाहिए। इसेंशियल क्वालिफिकेशन बताया गया है, मास्टर डिग्री होनी चाहिए किसी भी यूनिवर्सिटी से पचास प्रतिशत अंकों के साथ में, इसके साथ बीएड भी होना चाहिए। और यहाँ पर दोस्तों वर्किंग एज प्रिंसिपल, मतलब यहाँ पर एक्सपीरियंस भी मांगा गया है। ये दोस्तों असिस्टेंट कमिश्नर की वैकेंसी है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखेंगे। नेक्स्ट है दोस्तों कंप्यूटर ऑपरेटर, इसके लिए आठ पोस्ट है। यहाँ पर वेतन पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार सौ रुपये तक दिया जाएगा। अट्ठारह से तीस के बीच में एज होनी चाहिए। इसेंशियल क्वालिफिकेशन बताया गया है, बीसीए या बीएससी कंप्यूटर साइंस या IT से होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला है स्टेनोग्राफर, इसके लिए 49 पोस्ट है। ये ग्रुप सी के अंतर्गत वैकेंसी है। पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार सौ रुपये तक दिया जाएगा। अट्ठारह से सत्ताईस के बीच में एज होनी चाहिए। ट्वेल्थ पास इसमें आवेदन कर सकते हैं। स्किल टेस्ट भी इसमें मांगा गया है। तो ये पूरी वैकेंसी है दोस्तों, पूरा नोटिफिकेशन है। अभी इसका ऑनलाइन आवेदन दोस्तों शुरू नहीं है। जैसे ही इसका ऑनलाइन आवेदन शुरू होता है आपको सबसे पहले इस चैनल के माध्यम से सूचित कर दिया जाएगा। इसलिए आप सभी लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो को दोस्तों अब यहीं पर समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।